नमस्का दोस्तों, काजल को आंखों का मेहपतपूर्ण घेना माना जाता है, आखों में काजल लगाने से आंके बड़ी और सुन्दर दिखाई देती हैं, हमारी आंके बहुती सम्वेंदर शील होती है, जो बहुत जल्दी और असानी से संकर्मन की सेपेट में आ जाती है, आज की वीडियो में हम आपको घर पर ही काजल बनाने का तरीका बताएंगे तो चलिए जानते हैं घर पर काजल बनाने के लिए हमें किन किन चीजों की आवश्रक्ता होगी तो चलिए जानते हैं काजल बनाने का तरीका सबसे पहले दोनों कपो को थोड़ी थोड़ी दूरी पर रखें गैप इतना होना चाहिए कि उनके बीच मिट्टी का दिया आ सके दोनों कपो के उपर तामबी की प्लेट उल्टी करके रखें मिट्टी के दिये में सरसो या आरंडी का तेल डाल कर उसमें रूई की बत्ती डाले और दिया जला दे जलते हुए दिये को दोनों कपों के बीच में रखें और ध्यान रखें कि दिये की लोग प्लेट तक पहुंच रही हो अब इसे 20-25 मिनट या पूरी रात के लिए छोड़ दे प्लेट ठंडी होने पर उसे सीधा करें और उस पर जमी काली को खुरज कर खाली डिबिया में डाल ले अब इस राख में कुछ बूंदे शुद्ध देसी घी की मिलाएं और स्मूथ पेस्ट बना लें काजल का पेस्ट ना जादा गाड़ा हो और ना जादा पतला अब इस बने काजल को अपनी आखों में लगाएं और आखों को सुरक्षित और सुन्दर बनाएं इसी के साथ ही दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए अपने दोस्तों और रिष्टेदारों के साथ शियर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए साथ ही साथ बैल आइकन को प्रेस करें ताकि निया नोटिफिकेशन आप तक सबसे बहले पहुन सकें धन्यवाद दोस्तों